एक बार फिर बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा पार्षद की तरफ से एक बड़ा नोटिफिकेशन आया है polytechnic, PPE, PMD और PM के लिए। ये इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन चौदह अगस्त 2021 से भरा जा रहा है। सबसे पहले हम दो नोटिफिकेशन डाउनलोड करेंगे इस वेबसाइट से। पहला नोटिफिकेशन देख सकते हैं, यहाँ लेटेस्ट अपडेट्स में सेक्शन में देख सकते हैं पहला नोटिफिकेशन और दूसरा। इन दोनों नोटिफिकेशन को डाउनलोड। संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा पार्षद है, ये जो नोटिफिकेशन है अब देख सकते हैं इसमें नोटिफिकेशन डिप्लोमा सर्टिफिकेट प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2021 polytechnic अभियंत्रण पार्ट टाइम चार वर्षीय polytechnic अभियंत्रण para medical इंटरमीडिएट स्तरीय और para medical माध्यमिक स्तरीय जो मैट्रिक होता है उसके लेवल पर ये फिलअप होगा। तिथि है ऑनलाइन आवेदन करने की प्रारंभिक तिथि है, ये ध्यान में रखना है। ऑनलाइन प्रारंभिक तिथि जो है चौदह अगस्त को है, यही हम तिथि को हमेशा याद रखना है चौदह अगस्त को। और अंतिम तिथि को देख लें, ये है चार सितंबर को। चार सितंबर को जो है ये लास्ट तिथि है, इसके पहले आपको ऑनलाइन फॉर्म भर देना है, खुद कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं सारे स्टेप दिए हैं, first step, second step, fourth step, नीचे जो हम आगे बताते जाएंगे। इस परीक्षा हेतु रजिस्ट्रेशन के लिए निबंधन की सारी सूचनाएं पार्षद की वेबसाइट पर दिए गई हुई है। और जैसे आप खोलिएगा वेबसाइट, वहाँ पर एक लिंक शो होगा, apply for P M P M P P E करके P M P M D. उसके बाद वहाँ पर क्लिक करिएगा, आपको जो है एक रजिस्ट्रेशन करने का फॉर्म खुलेगा। वहाँ पर अपना नेम वगैरह डाल के ईमेल आईडी और पासवर्ड और मोबाइल नंबर, जो आपका मोबाइल चालू है, जो आपका ईमेल आईडी चालू है या फिर नहीं है ईमेल आईडी तो आप नया बन, बना सकते हैं मोबाइल से ही, वो भी मैं आपके आपको बनाने के लिए बता दूंगा। उसके बाद जो है एक एसएमएस प्राप्त होगा मोबाइल नंबर डालने के बाद, उस नंबर को आप डाल दीजिएगा, वो वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद आपको एक एक्टिवेशन कोड मिलेगा, ठीक है। उसके बाद एक्टिवेशन कोड क्लिक करने के बाद आप अपना ईमेल एवं एवं प्राप्त किए गए एक्टिवेशन कोड के डालने के बाद सबमिट बटन पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद अकाउंट एक्टिवेट होने के बाद अभ्यर्थी साइन इन बटन पर क्लिक करें तो अपना ईमेल आईडी पासवर्ड डालकर साइन इन कर लेंगे। ये जब एक आपका सबमिट कर दीजिएगा, अपना नाम वगैरह मोबाइल नंबर ईमेल आईडी डालने के बाद आपको सबमिट कर देना। उसके बाद वहीं पर एक साइन इन का बटन मिलेगा जो कि आपको वहाँ पर क्लिक कर देना है साइन इन बटन पर। उसके बाद जो अपना ईमेल आईडी अभ्यर्थी द्वारा दिया गया ईमेल आईडी उसका यूज़र नेम होगा, ठीक है। आपका जो ईमेल आईडी है वो आपका यूज़र नेम होगा, और पासवर्ड जो चूज किए थे वो डाल दीजिएगा, वो आपका पासवर्ड हो जाएगा।
अब देखें सेकंड स्टेप में क्या है। सेकंड स्टेप में पर्सनल इन्फॉर्मेशन। अब जैसे कि अकाउंट एक्टिवेट सफलतापूर्वक रजिस्ट्रेशन में अपने अकाउंट को एक्टिवेट कर पुनः अपने अकाउंट में साइन इन करने के उपरांत कंप्यूटर स्क्रीन पर पर्सनल इन्फॉर्मेशन से संबंधित रिक्वायर्ड एंटिटी एंट्रीज भरकर सेव और कंटिन्यू बटन पर क्लिक करना है। तो आपको लॉगिन करके अपना जो इम्पोर्टेंट है अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन वो डाल के वो सबमिट कर दीजिएगा, ठीक है। अब अगला स्टेप देख सकते हैं, ये स्टेप है कि स्टेप थर्ड देख सकते हैं आप। स्टेप थर्ड में क्या करना, पर्सनल इन्फॉर्मेशन भरने के बाद अभ्यर्थी अपना उच्च कंट्रास्ट मतलब अच्छा सा फोटो चमकदार, ठीक है, ब्लर वगैरह नहीं, उसको आपको अपना हिंदी एवं अंग्रेजी हस्ताक्षर के साथ कंप्यूटर स्क्रीन पर दिए गए स्कैन कर निर्धारित स्थान पर अपलोड करें। फोटो जो प्लेस्ट के साथ जिस पर आवेदक का नाम फोटो खिंचवाने वक्त अंकित हो। यहाँ पर जैसे आप फोटो है इस तरह का फोटो खिंचवाते हैं, इस बॉक्स में जो आपका नाम होना चाहिए हिंदी अंग्रेजी में, हिंदी एवं अंग्रेजी दोनों में होना चाहिए, हिंदी में भी और अंग्रेजी में भी। यहाँ खुद लिखा गया है हिंदी एवं अंग्रेजी में, देख सकते हैं यहाँ पर आप, आप यहाँ से खुद से देख सकते हैं हिंदी और अंग्रेजी दिया गया। अब ये कंप्लीट हो जाने के बाद आप अगला स्टेप देखें, यहाँ पर स्टेप फोर देखें आप, स्कैन किया हुआ फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड करने के बाद अभ्यर्थी अपना शैक्षणिक योग्यता संबंधी सूचनाएं इन्फॉर्मेशन को कंप्यूटर स्क्रीन पर आवश्यकता अनुसार भरकर सेव और कंटिन्यू करें। भर के सेव करना है। अगला स्टेप देखें फटाफट, इसमें कुछ नहीं है, नॉर्मल है। एक मतलब अगर आप मोबाइल चलाते हैं तो आप आराम आसानी से कर सकते हैं। Step five, preview your application. जो भी आप एप्लीकेशन में भरे हैं सही सूचना को अच्छी तरह जांच कर लेना है, ठीक है। उसके बाद जो है अगर आपको लगता है कि इसमें कोई गलत हो गया तो आपको यहाँ पर बैक टू एडिट बटन पर क्लिक कर देना है। बैक टू एडिट बटन पर क्लिक करना है, इन्फॉर्मेशन में सुधार करके तब जो है आपको कंटिन्यू करना, सेव और कंटिन्यू और क्लिक कर देना है। उसके बाद सूचना अपडेट हो सके, ठीक है। भरे गए आवेदन पत्र को प्रीव्यू में सारी सूचना सही है तो अपना डिक्लेरेशन देकर कन्फर्म वो सेव कर लें। अगर सही है तो आपको वहाँ पर कन्फर्म और सेव कर देना है, ठीक है। अब अगला देखें यहाँ पर जो स्टेप सिक्स है पेमेंट और एग्जामिनेशन, ये सबसे इम्पोर्टेंट स्टेप है क्योंकि इसी में आदमी फंस जाता है आखिर कि पेमेंट आखिर कैसे करें। तो आपको पहले सबसे पहले क्या करना होगा, अभ्यर्थी द्वारा भरी गई सारी प्रविष्टियाँ प्रीव्यू कर सबमिट करने के बाद प्रोसीड टू पेमेंट बटन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। इसमें जो है आप बैंक चालान के माध्यम से भुगतान कर सकते हैं, लेकिन इसमें आपको बहुत झमेला होगा, ठीक है, क्योंकि उसमें से प्रिंट निकालिए चालान का, फिर बैंक में जाइए, बैंक से ये इसमें चौबीस घंटे का टाइम लेता है पेमेंट होने में। तो सबसे आसान तरीका, अगर आपके पास डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड है तो आप आसानी से तुरंत पेमेंट कर सकते हैं, इसमें के लिए के माध्यम से कर सकते हैं। वे कंप्यूटर स्क्रीन पर दिख रहे पेमेंट मोड को जो ऑनलाइन ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। वहाँ पर जो है आपको तीन ऑप्शन दिखेगा, डेबिट कार्ड, नेट बैंकिंग और क्रेडिट कार्ड। परीक्षा शुल्क जमा करने के बाद उसमें लगने वाली अतिरिक्त राशि अभ्यर्थी को ही भुगतान करना पड़ेगा। जिसमें अतिरिक्त जो भी राशि लगेगा वो अभ्यर्थी को ही भुगतान करना पड़ेगा। मतलब तो ज़्यादा नहीं लेगा, जो यहाँ पर दिया है फीस वही लगने वाला है। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं किसी एक पाठ्यक्रम के लिए जो है अभ्यर्थी सामान्य पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा के लिए सात सौ पचास है। वहीं जो है विकलांग अनुसूचित जाति के लिए चार सौ अस्सी है। दो पाठ्यक्रम के लिए आठ सौ पचास है और एस सी एस टी के लिए पाँच सौ तीस है। तीन पाठ्यक्रम के लिए समान अत्यंत पिछड़ा के लिए नौ सौ पचास है और एस सी एस टी के लिए छः सौ तीस है। पढ़ सकते हैं, आप भी पढ़ सकते हैं। सभी चार पाठ्यक्रम के लिए ग्यारह सौ पचास है, सामान्य पिछड़ा अत्यंत पिछड़ा के लिए, वहीं एस सी एस टी के लिए ये जो है सात सौ तीस है। ठीक है, तो ये है फीस है, ये लगने वाला है, ज़्यादा कुछ लगने वाला है नहीं, इसमें घबराने वाली बात नहीं है। स्टेप सेवन में डाउनलोड पार्ट वन और पार्ट ए पार्ट बी जो है प्रिंट कर लेना। आपको प्रिंट करने का ऑप्शन दिखेगा, वहाँ से प्रिंट कर लेना। उसके बाद डाउनलोड कर प्रिंट निकालना सुरक्षित, ताकि भविष्य में काउंसलिंग जब आप पास हो जाएगा तो आपको काउंसलिंग करते समय उसको दिखाने की आवश्यकता होगी। डाउनलोड किए गए आवेदन पत्र को हार्ड कॉपी कार्यालय में भेजने की आवश्यकता नहीं है। पहले भेजा जाता था, अब नहीं भेजने की आवश्यकता होगी। उपरोक्त सभी प्रक्रिया को पूरी करने के बाद अंतिम रूप से ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने के बाद एप्लीकेशन फॉर्म में परिवर्तन संशोधन का प्रावधान नहीं है। हालांकि यहाँ पर दिया गया है कि आप कर सकते हैं, आगे स्टेप में आपको बताएंगे। यहाँ पर दिया है, देखिए, हस्ताक्षर अपलोड करने में गलती हुई तो उसे सुधार करने के लिए, एडिट करने के लिए अंतिम मौका आठ नौ दो हज़ार इक्कीस से दस नौ दो हज़ार इक्कीस तक दिया जाएगा। ठीक है, ये जब फाइनल हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा, तब आप आठ से आठ तारीख को आप कर सकते हैं इसको एडिट। अब अभ्यर्थी नोट कर लें कि एप्लीकेशन फॉर्म के सबमिशन के बाद इसमें ना तो विड्रॉ किया जा सकेगा और ना ही जमा किया गया परीक्षा शुल्क लौटाने का अनुरोध स्वीकार होगा। जब आप सबमिट कर दीजिएगा पैसा तो आपको ये घुमा के नहीं देने वाला है। इंटरनेट या पोस्टल या बैंकिंग व्यवधान के लिए पार्षद उत्तरदायी नहीं होगा, इसलिए आप जो है जो लास्ट डेट है उससे पहले भर लें ताकि आपका जो एप्लीकेशन सही ढंग से भरा जा सके। अब देखना ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है मैं सुधार के एडिट के लिए केवल वैसे ही अभ्यर्थी कर सकेंगे जो अपना पेमेंट जमा कर चुके हैं, यानी जिसका फॉर्म फिलअप फाइनल हो गया, उसके बाद कोई गलती निकल गया तो आपको एडिट करने का मौका दिया जाएगा। जो डेट आपको मैंने बताया अभी, ये डेट ये डेट को आप नोट कर लें यहाँ से। ये जो डेट दिया है आठ नौ दो हज़ार इक्कीस से दस नौ दो हज़ार इक्कीस तक आप एडिट कर सकते हैं।
अब अगला देख लें, अभ्यर्थी अपने ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में सुधार के लिए एप्लीकेशन के होम पेज पर जाकर साइन इन बटन को क्लिक करना और अपना ईमेल आईडी पासवर्ड डालकर लॉगिन कर लेके सबमिट बटन पर क्लिक करके अपने अकाउंट में लॉगिन करें तथा आवश्यकता अनुसार सबमिट और कंटिन्यू बटन कर क्लिक करें ताकि आपके द्वारा एडिट किए गए एंट्रीज को अपडेट हो सके। उसमें अपडेट करके उसके बाद सबमिट कर देना। फिर से आपको जो है पार्ट ए पार्ट बी जो आप डाउनलोड कर प्रिंट निकाल लेना है, अपने पास सुरक्षित रख लेना है, ठीक है, ताकि आपको अगर पास हो जाए तो आपको काउंसलिंग के वक्त वो दिखाना पड़ेगा। यहाँ पर खुद मेंशन कर दिया है, देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं आप। अब देखिए महत्वपूर्ण जो तारीख है, डेट है, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का जो डेट है चौदह तारीख से स्टार्ट हो जाएगा, चौदह तारीख से, ठीक है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन क्लोज डेट होगा वो चार सितंबर को ख़त्म होने वाला है। लास्ट डेट ऑफ पेमेंट चालान सबमिशन जो है छः तारीख को छः नौ दो हज़ार इक्कीस तक आपको कंप्लीट करना है। लास्ट डेट जो payment through net banking, debit card, credit card जो भी है वो भी सात नौ को कंप्लीट करना है ग्यारह बज के उनसठ पी एम तक। इससे आप डेट को याद रखना। ऑनलाइन एडिटिंग एप्लीकेशन आठ नौ दो हज़ार इक्कीस से दस नौ दो हज़ार इक्कीस तक ग्यारह उनसठ पी एम तक, ठीक है। Upload of online admit card ये तो यथासंभव सूचित किया जाएगा, लिख दिया है, इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। जब आपको एडमिट कार्ड आ जाएगा तो मैं आपको नोटिफिकेशन दे दिया जाएगा। तो ये चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। ये देखिए सारे दिए हुए हैं। अब देखिए यहाँ पर कुछ इम्पोर्टेंट दिया, पूर्ण भरा हुआ बदलाव या छेड़छाड़ किया गया आप आवेदन मान्य नहीं होगा। जैसे कि आप अपना रजिस्ट्रेशन कर लिए, अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन भर लिए, उसके बाद पेमेंट नहीं किए तो वो मान्य नहीं होगा, ठीक है। आयु सीमा के लिए जो है कोई न्यूनतम अथवा अधिकतम आयु सीमा निर्धारित नहीं है। हालांकि पार्ट टाइम चार वर्ष के लिए दिया गया आयु सीमा को न्यूनतम उन्नीस वर्ष होना चाहिए। एक तारीख सातवां महीना दो हज़ार इक्कीस को जो है उसको उन्नीस वर्ष का होना चाहिए, ठीक है। अब आगे देख सकते हैं para medical P M M M माध्यमिक स्तरीय समूह के लिए दिनांक जो है इकतीस बारह दो हज़ार इक्कीस को आवेदक की न्यूनतम आयु पंद्रह वर्ष और अधिकतम आयु जो है तीस वर्ष होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं, इससे ज़्यादा कम नहीं, ठीक है। अब देख लिए, अब para medical इंटर स्तरीय पाठ्यक्रम समूहों के अंतर्गत जीएनएम नर्सिंग ग्रेड के पाठ्यक्रम के लिए दिनांक इकतीस, यहाँ देख सकते हैं इकतीस इकतीस बारह इक्कीस को न्यूनतम सत्रह वर्ष एवं अधिकतम पैंतीस वर्ष होने चाहिए। एएनएम नर्सिंग पाठ्यक्रम के लिए सभी के लिए जो है न्यूनतम सत्रह वर्ष की आयु की आवश्यकता यहाँ पर दी गई है।
अब देखें शैक्षणिक शैक्षणिक एवं आवासीय अर्हताओं तथा अन्य नियमों शर्तों के लिए बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता, ये फिर वेबसाइट का ये अपने बारे में दिया दिया गया तो आप समझ चुके होंगे। आप वेबसाइट पर जाइए, वहाँ से ये ओरिजिनल जो है नोटिफिकेशन डाउनलोड कीजिए, ठीक है, और आप पढ़ के अपने से कर सकते हैं। जैसे यह एप्लीकेशन खुलेगा ऑनलाइन पोर्टल में आपको ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करके भी बताऊंगा, ठीक है। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, धन्यवाद। ये वहाँ से ये ओरिजिनल जो है नोटिफिकेशन डाउनलोड कीजिए, ठीक है, और आप पढ़ के अपने से कर सकते हैं। जैसे यह एप्लीकेशन खुलेगा ऑनलाइन पोर्टल में आपको ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करके भी बताऊंगा, ठीक है। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, धन्यवाद।